Hello everyone and I welcome you all to my channel exploring Delhi with Aadya. So आज मैं आप लोगों को एक ऐसी दिल्ली की मार्केट में लेकर आ गई हूँ जो कि पूरी की पूरी जादुई नगरी है। यहाँ पर कभी भी जाओ आपको हर बार नया नया कलेक्शन देखने को मिलेगा और वो भी अनबीटेबल प्राइजेस में। यहाँ के प्राइजेस और कलेक्शन ऐसा है जो कि शायद ही आपको दिल्ली में किसी और मार्केट में देखने को मिलेगा। जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ DARYAGANJ Chitli Qabar Market की और इस व्लॉग को अंत तक आप ज़रूर देखना अगर आपको बच्चों के वुलन कलेक्शन की शॉपिंग करनी हो। यहाँ आपको लोकल मार्केट्स वाले रेट में वो कलेक्शन मिलेगा जो कि आप मॉल्स में या किसी बड़े-बड़े शोरूम में देखते हैं। ऐसा वुलन कलेक्शन बच्चों के लिए स्पेशली आपको इस मार्केट में काफ़ी अच्छे बजट फ्रेंडली रेट्स में मिल जाता है। यहाँ पहुँचने के लिए दिल्ली गेट का मेट्रो स्टेशन गेट नंबर तीन सबसे नियरेस्ट है और बाकी डिटेल लोकेशन आपको कमेंट बॉक्स में मिल जाएगी। दोस्तों, अगर आप दिल्ली की बेस्ट मार्केट्स और बेस्ट बजट शॉप्स के बिल्कुल लेटेस्ट वीडियोस देखना चाहते हैं तो मेरा यानी आद्या का चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन ऑन करना ना सो, जो लोग चैनल पर पहली बार आए हैं उन्हें मैं बता दूं कि कल मैंने खारी बावली का आपके साथ लेटेस्ट व्लॉग शेयर किया है। इसके अलावा भागीरथ पैलेस में सारा लेटेस्ट डिज़ाइनर लाइट्स का कलेक्शन आपको दिखा दिया है। चांदनी चौक क्लॉथ मार्केट में आपको रजाई, गद्दे, कंबल, चादरें सब मिल जाता है। साथ ही साथ पार्टी वेयर वूलन सूट्स आपको दिखा दिए हैं पाकिस्तानी और आज़ाद क्रॉकरी मार्केट का वीडियो भी आपके साथ में शेयर कर चुकी हूँ। तो इस वक्त मैं खड़ी हूँ तिराहा बहरम खां में और ऑलरेडी इसके दो पार्ट मैंने अपलोड कर दिए हैं जहाँ मैंने आपको सूट्स का पूरा कलेक्शन दिखा दिया था। इस बार मैं जा रही हूँ अलग एरिया वाले मार्केट में क्योंकि ये मार्केट बहुत बड़ा है। सूट्स के लिए अगर आपको जाना है तो आपको दुर्गा स्वीट कॉर्नर वाली लाइन में जाना होगा या आप पूछ लो कि jamamasjid किस रोड पर पड़ता है, तो उस वाली रोड पर आगे बहुत आगे जाके jamamasjid है वैसे तो, लेकिन उस रोड पर ही आपको बहुत सारे सूट्स का कलेक्शन देखने को मिलेगा। फिलहाल तिराहा पर जैसे ही आप पहुंचोगे आपको कॉर्नर में एक क्रॉकरी की बहुत अच्छी सी शॉप मिलेगी। पहली बात तो ये, यहाँ पर कभी भी कुछ भी आता है। दूसरी बात ये, इनके रेट्स काफ़ी रीज़नेबल होते हैं। और तीसरी बात ये कि इनके पास ये जितना भी है ना, ये सब लॉट में रहता है, तो ऐसा नहीं है कि अभी मैं आपको दिखा रही हूँ अगली बार आप जाओगे और ये मिल जाएगा। यहाँ पर कभी भी कुछ भी आता रहता है। मेलामाइन भी होगा, क्रॉकरी भी होगा, बोन चाइना भी होगा, सिरामिक भी होगा, सब कुछ होता है। तो ये कॉफ़ी मग्स भैया के पास में आए हुए हैं। अ, इस तरीके का बहुत ही सुंदर सा स्टील का आपको टिश्यू पेपर, अ, रखने के लिए मिल जाएगा। अचार चटनी वगैरह के लिए सिरामिक का ये पूरा सेट है विद ट्रे। साथ में आपको इस तरीके का सिपर मिल जाएगा। ये आपका क्रिस्टल में था, प्लास्टिक नहीं है। और इसके अलावा अगर आपको कांच में चाहिए तो ये भी आपको मिल जाएगा। मैंने हर मार्केट में ये वन फिफ्टी रुपीज़ का देखा है, यहाँ पर भैया के पास में सिर्फ हंड्रेड रुपीज़ का था। मेरे हाथ में ये जो आप देख रहे हो ये डस्टबिन नहीं है, ये स्पून स्टैंड है बेसिकली। इसके दो कलर्स भैया के पास थे। इस तरीके का आपको जग मिल जाएगा, ये पूरा कांच का है। जग आपको यहाँ पे ग्लास के साथ चाहिए वो भी मिल जाएंगे और बिना ग्लास के चाहिए वो भी मिल जाएंगे। इनकी जो शॉप है ये क्रॉकरी की है, लेकिन कभी भी कुछ भी यहाँ पर आ जाता है। ये पूरा तीन का सेट है, ये भी कांच में था, ट्रे के साथ में आपको मिल जाएगा। इसके अलावा यहाँ पर इनके पास बहुत सारे ऑयल डिस्पेंसर आए हुए थे, स्टील में भी है, कांच में भी है, सबका एक ही प्राइस है। तो ये ज़रूरी नहीं है अगली बार आप जाओगे तो आपको मिल जाएगा। यहाँ पर आपको हर बार नया कुछ ना कुछ देखने को मिलेगा। और इनके बिल्कुल बगल में राम भैया बैठते हैं जो कि मेहंदी लगाते हैं, मेहंदी आर्टिस्ट हैं।
सो आप चाहो तो मेहंदी भी वहाँ से लगा सकते हो। और साथ में देखिए भैया के पास बहुत अच्छे मतलब बिल्कुल मज़बूत वाले स्टील के ये सर्विंग स्पून्स हैं, बहुत अच्छी क्वालिटी के थे, हंड्रेड रुपीज़ के। बहुत लोगों की ये कंप्लेंट रहती है कि हम इस मार्केट में जाते हैं और हमें ये लोकेशन नहीं मिलती, हमें मार्केट नहीं मिलती है। तो आपसे रिक्वेस्ट है, कमेंट बॉक्स ओपन करो, उसमें सबसे टॉप पर मैंने आपको एक लिंक दिया है, उस पर आप क्लिक करना, क्योंकि ऑलरेडी लोकेशन वीडियो यहाँ का मैंने बनाया हुआ है, तो आप उसे देखकर आसानी से यहाँ पर पहुँच सकते हो। देखिए अब यहाँ पर मैं आपको मेलामाइन दिखा रही हूँ, इसमें बड़े साइज़ भी थे, छोटे साइज़ भी थे। ये जो स्टील का मैंने उठाया बिल्कुल जल रहा था, ऐसा लग रहा था गैस पर से उतारा हुआ हो। साथ ही साथ यहाँ पर आपको बोल्स मिल जाएंगे, कोटिंग है इसमें बाहर से आप देख सकते हो। और ये बहुत ही सुंदर सा स्पून सेट है, ऐसा सेम मैंने आपको सदर में भी दिखाया था गोल्डन कलर में, और ये यहाँ पर सिल्वर कलर में था। प्राइस ऑलमोस्ट दोनों जगह सेम ही है। इसके अलावा भैया ने मुझे एक बीकर दिखाया, इतना डिज़ाइनर बीकर मैंने फर्स्ट टाइम देखा है। ओ गॉड, मैं इसे बीकर ही कह रही हूँ, ऑयल डिस्पेंसर। ये मुझे किसी साइंस लैब का बीकर लग रहा था, बट ये ऑयल डिस्पेंसर है, इतना stylish, O M G. Next यहाँ पर आपको ऐसा आ, कुछ गर्म बर्तन रखने के लिए ऐसा वुडन में, बैम्बू वगैरह में ट्रे मिल जाएगा। इस तरीके से आप ले सकते हो मटका या कुछ भी गर्म बर्तन रखने के लिए। और पीछे जो आप देख रहे हैं ये सब कांच के आपके जग रहेंगे अलग-अलग साइजेस में। साथ ही साथ यहाँ पर एक भैया के पास वुड का ट्रे रखा हुआ था, तीन का सेट है। अब इसके इनके पास सौ पचास पीसेस नहीं होते, बहुत लिमिटेड एडिशन होता है जितना भी आप देख रहे हो। तो इनकी शॉप बताऊँ तो मैं, छोटा पैकेट बड़ा धमाल है, बहुत ही प्यारी प्यारी चीज़ें यहाँ पर आती हैं। आगे अभी मैं आपको लेकर चलूँगी इनकी दुकान से आगे, अभी बहुत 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 कुछ दिखाना बाकी है। इनकी दुकान से ना लेफ़्ट में भी रा-, रास्ता नहीं, इनकी दुकान से लेफ़्ट में भी रास्ता जाता है और राइट में भी जाता है। तो इनकी दुकान से बिल्कुल अब मैं राइट में जा रही हूँ। यहाँ पर आपको कुछ कपड़े और इस तरीके से डिस्प्ले में हमेशा ही देखने को मिलेंगे। तो फ़िलहाल मार्केट में बहुत अच्छा वेलवेट शनील वाला कलेक्शन आ चुका है। यहाँ पे ना क्या है, ज़्यादातर दुकानें रेंट पर होती हैं <clears throat> तो वो लोग सीज़न के हिसाब से बिज़नेस करते हैं। अब विंटर्स आ गई हैं तो आपको यहाँ पे सारा विंटर का कलेक्शन मिलेगा। जब ऐसा क्या कहते हैं समर्स होती हैं तो सारा समर्स का ही सामान मिलता है। इसीलिए यहाँ पे जो शॉपकीपर है वो कोई शॉप का बोर्ड नहीं लगाते, अपना कोई कार्ड नहीं बनवाते, क्योंकि वो सीज़न जैसा सीज़न आया उसी तरीके का सामान सेल करते हैं। ज़्यादातर यहाँ पर ऐसे ही रहता है। सो, इनके बाद मैं आपको एक बहुत अच्छी सी शॉप दिखाती हूँ। इन अंकल जी से मैंने भी अपनी मम्मा के लिए नाइट सूट लिया था। यहाँ पर फ़िलहाल अंकल के पास देखो फुल स्लीव्स के नाइट सूट्स आ गए हैं और रेट बहुत ही ज़्यादा रीज़नेबल है, क्वालिटी भी बहुत अच्छी निकलती है अंकल की। ये देख रहे हो कितना प्यारा सा डिज़ाइनर सेट है, प्राइस भी मैंने कोट कर दिए हैं। अंकल जी बाहर ही बैठते हैं। ये लगभग आपको समझ लो बारह बजे तो यहाँ की जो दुकानें हैं वो खुल जाती हैं और एक दो बजे तक पूरा का पूरा पटरी मार्केट भी लग जाता है। तो इसमें आपको हाफ स्लीव्स भी मिल जाएंगी, फुल स्लीव्स भी मिल जाएंगी।
टीनेज गर्ल्स पहन सकती हैं, लेडीज़ पहन सकती हैं। इनके पास लॉन्ग शर्ट्स भी हैं। देखो जब भी आप इस मार्केट में आना, पिछले मेरे जो दो दरियागंज के व्लॉग है वो भी ज़रूर देख कर आना, क्योंकि मार्केट बहुत बड़ा है। आज जो मैं आपको चीज़ें दिखा रही हूँ वो उस व्लॉग में नहीं थी और वहाँ पर मिलेंगी भी नहीं। तो लोकेशन अलग है और सारा का सारा कलेक्शन अलग है। इस व्लॉग में जो मैं दिखा रही हूँ इसमें कोई भी ऑनलाइन नहीं देता है, बट पिछले जो दो मैंने व्लॉग्स आपको दिखाए थे सूट्स के, रेडी टू वेयर सूट्स के, वेलवेट सूट्स के, pakistanisuits के, वो सारे वो सब भैया लोग ऑनलाइन भी देते हैं। तो उन दो वीडियोस को भी आप ज़रूर चेकआउट कर लेना। उनका लिंक मैं कहीं डिस्क्रिप्शन में या कमेंट बॉक्स में टॉप पर आपको दे दूँगी। मैंने आप लोगों को कई बार बताया कि इंद्रलोक में जो आप साढ़े सात सौ, साढ़े आठ सौ वाले स्टॉल्स पर इतनी ज़्यादा भीड़ इकट्ठी करते हो, धक्का मुक्की करते हो सूट्स लेने के लिए, वो सारे शॉपकीपर्स DARYAGANJ Chitli Qabar Market से ही आते हैं। तो आप डायरेक्टली इस मार्केट में आकर भी उस तरीके का कलेक्शन उसी प्राइजेस में आराम से बैठ के तसल्ली से चेक करके भी ले सकते हो। आगे मैं आपको दुकान दिखा रही हूँ, मुझे रैंडमली दिख गई है क्योंकि यहाँ पर पूरा का पूरा किड्स कलेक्शन आया हुआ है, वो भी बहुत ही अच्छे रीजनेबल प्राइजेस में। देखो यहाँ पे सारा जैसे लॉट के सूट्स होते हैं वैसे ये सारे लॉट के कपड़े हैं, ठीक है। ये डायरेक्ट कोई शोरूम का फ्रेश माल नहीं है, मैं आपको कोई फेक कमिटमेंट नहीं करूँगी और ना ही ये सारे यूज्ड हैं। तो जब भी आप मार्केट में आओ आप हर चीज़ को अच्छे से चेक करो, प्राइस बार्गेन करो, पसंद आए तो पैक करा लो। जैसे मैंने यहाँ से कुछ लिया था, अभी मैं आपको दिखा भी दूँगी, क्योंकि वैसे तो ये पूरा बच्चों का कलेक्शन था, पर मुझे बच्चों के कपड़े वाले भी आ जाते हैं साइजेस कभी-कभी, तो मैं ट्राई मार लेती हूँ। इनकी शॉप पर जो बड़ों का कलेक्शन है ना, वो भैया अभी बस सब सेग्रीगेट कर रहे थे प्राइस के अकॉर्डिंग और साइज़ के अकॉर्डिंग, तो ज़्यादा अभी उन्होंने खोला नहीं था। पर आप मान के चलो कि आपको विंटर्स में यहाँ पे काफ़ी अच्छा कलेक्शन देखने को मिलेगा। अदरवाइज़ आपको एकदम वेस्टर्न वाला या कॉलेज गोइंग टाइप चाहिए या ट्रिपल एक्सएल बड़े साइजेस में चाहिए तो सरोजनी नगर तो है ही। यहाँ पे पूरा एक भैया ने ड्रेसेस का कलेक्शन लगा रखा था। यकीन मानो इसमें मेरा साइज़ नहीं था, इसमें डबल एक्सएल, एक्सएल, लार्ज ऐसे ऐसे साइजेस थे, पर वन पीस के अकॉर्डिंग और जो प्राइस है वो बहुत ही रीज़नेबल है। सारी ड्रेसेस मुझे काफ़ी यूनिक लगी, लाइक पहनने के बाद इनका काफ़ी अच्छा लुक आएगा। टंगी हुई तो ये बस ऐसा ही लटका हुआ सा कपड़ा लग रहा है, बट जब ये अपने साइज़ में फ़िट होंगी, कोई वेयर करेगा तो वाकई बहुत सुंदर लगेगी। और ये ऐसी ड्रेसेस है, आप इनको पहनोगे तो फिर आपको कोई ऊपर शॉल स्वेटर डालने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इनका ज़्यादातर फैब्रिक जो है शनील में था, वेलवेट में था और वूलन था। तो कलेक्शन बहुत अच्छा है इनकी। बस मैं आपको लोकेशन बता सकती हूँ, मैंने बताया ना यहाँ पे कोई बोर्ड नहीं होता, हर कोई अपने सीज़न के अकॉर्डिंग काम करता है। और इस तरीके की अभी आगे मैं आपको बच्चों की भी बहुत सारी शॉप्स दिखाऊंगी विंटर पर्पज़ से, क्योंकि अभी आपका बेबी छः महीने, एक साल, दो साल का होगा, अगले साल फिर से आपको उसके लिए कपड़े लेने हैं, तो आप एक एक चीज़ पाँच सौ, छः सौ, सात सौ की नहीं ले सकते। स्पेशली घर में पहनाने के लिए बहुत ही अच्छे रीजनेबल प्राइसेस में कपड़े आपको यहाँ पर मिल जाने वाले हैं। सो बाय चांस आपको बच्चों के भी कपड़े लेने हैं, सूट्स भी लेने हैं और आप इंद्रलोक नहीं जा पाए हो तो दरियागंज आपके लिए सेवन डेज़ ओपन है।
आप यहाँ पर कभी भी आ सकते हो। 12 बजे के बाद यहाँ पर परमानेंट शॉप्स ओपन हो जाती हैं और 1-2 बजे तक पटरी मार्केट भी लग जाता है। फैब्रिक भी यहाँ पर कमाल का मिलता है, फुटवेयर भी मिलते हैं, सूट्स फैब्रिक, डिज़ाइनर ड्रेसेस और बच्चों के अगर आपको फैंसी एकदम ऐसा चाचू मामू की शादी में पहनाने वाले ड्रेसेस चाहिए तो वो भी यहाँ पर मिलता है। आप में से कई लोगों की रिक्वेस्ट आ रही थी फैशन पॉइंट वाले भैया की ड्रेस कलेक्शन दिखाने के लिए, तो उनकी शॉप में जो कलेक्शन है ना उसका मैं एक अलग से पूरा वीडियो बनाऊंगी। ड्रेस कलेक्शन वहाँ पे विंटर का आ चुका होगा नो डाउट। आप में से कोई विज़िट करना चाहता है तो जा सकता है मेरे पिछले किसी व्लॉग को देख के। एंड बहुत जल्दी मैं सरोजनी भी विज़िट करूँगी, तो आप मुझे कमेंट करके बताना कि आपको अब विंटर से रिलेटेड सरोजनी में क्या देखना है, लोअर ज़्यादा देखने हैं, अपर ज़्यादा देखने हैं या जैकेट्स ज़्यादा देखनी है। जो आप बताओगे वही फिर मैं ज़्यादा फोकस करूँगी कवर करने के लिए। सो अंदर भैया की शॉप में पूरा अपर्स का कलेक्शन था, ड्रेसेस थी और बाहर इन्होंने सारे शनील के और वो फर कोटेड वाले ट्राउज़र्स होते हैं ना वो सेल में लगा रखे थे। सो आपसे रिक्वेस्ट है जो आपको ठीक लगे वो लो, अदरवाइज़ आगे बढ़ जाओ, यहाँ पे शॉप्स बहुत सारी हैं। इसके बाद जो मैं आपको एक बेस्ट ज्वेलरी शॉप यहाँ की दिखाती हूँ, खदीजा हॉस्पिटल के सामने। वो भैया शॉप पर थे नहीं तो उन्होंने बस अपना कुछ ज्वेलरी आइटम लगा रखा था सेल में। उनके किसी हेल्पर ने बताया था रेट इतने से इतने का है। सो आप देख सकते हो। वैसे अभी यहाँ पे बहुत जल्दी नया स्टॉक भी आने वाला है। इनके पास ना आपको बहुत अच्छी डिज़ाइनर ज्वेलरी देखने को मिलेगी जो कि मॉल्स में या कहीं आप ऐसे बीच एरिया पे जाते हो ना बड़ी कॉस्टली मिलती हैं। तो उस तरीके का बहुत बहुत अच्छा कलेक्शन भैया के पास रहता है। इस बार उन्होंने इयररिंग्स वगैरह भी पूरा लगाया नहीं था। सो जस्ट मैं आपको एक हिंट दे रही हूँ भैया के शॉप पर आने के लिए। सामने इनकी शॉप के बिल्कुल आपको खदीजा हॉस्पिटल मिलेगा और इससे जस्ट बगल में ही अभी मैंने आपको बच्चों की एक शॉप दिखाई थी, इनसे आगे भी एक और बच्चों के कपड़ों की शॉप मैं दिखा रही हूँ। यहाँ पर सब सीज़न के हिसाब से काम कर रहे हैं। तो बच्चों का ये जो पूरा एक रैक लगा हुआ है, सेल प्राइस आप देख सकते हो और इतने क्यूट थे। मैंने भैया से पूछा भैया इसमें मेरा साइज़ नहीं मिलेगा क्या? सारे मतलब ऐसे थे जैसे दादी नानी बुनती भी है ना उस तरीके के भी थे, बट वो सारे फैक्ट्री मेड थे। ये देखो कितना क्यूट लग रहा है पर्पल कलर का, ये मुझे इतना पसंद आया। मैंने भैया से पूछा भैया मेरे साइज़ में नहीं मिलेगा ये इतना प्यारा सा स्वेटर? उन्होंने बोला कि बड़ों का कलेक्शन भी बहुत जल्दी वो लेकर आएंगे। तो फ़िलहाल आपको देखो ये स्टार्टिंग प्राइस मान सकते हो बच्चों के कपड़ों का मार्केट में। नहीं नहीं इससे भी सस्ते हैं, सॉरी आगे दिखाऊंगी अभी, इससे कम रेंज वाले भी हैं। बहुत बहुत बड़ी मार्केट है, बहुत सारी शॉप्स हैं यहाँ पे। तो हाँ ये भी मैं आपको हमेशा बोलती हूँ कि कभी भी किसी एक ही शॉप से सारी ख़रीदारी मत करना। जैसे यहाँ से आपको कुछ अच्छा लगा जो बिल्कुल बेस्ट हो वो लो और आगे बढ़ जाओ। मार्केट में बहुत कुछ है क्योंकि सो यहाँ पे आप ये देख रहे हो क्रोशिया वाला कितना प्यारा सा श्रग है। सो ये सो ये मैंने परचेज़ किया है, मुझे पता है इससे कोई ठंड नहीं रुकने वाली, बट ये लॉन्ग टी शर्ट्स के ऊपर पहनने के बाद बहुत ही क्यूट लगता है।
इनमें ना ज़्यादातर बच्चों वाले साइज़ेज़ हैं और कुछ बच्चों वाले साइज़ेज़ मुझे आ जाते हैं लकीली। इनके पास आपको बहुत सारे पोचूज़ मिल जाएंगे। ये सब आप मान के चलो दस साल के अंदर अंदर के बच्चों के हैं। अगर आपके बच्चों की एज पाँच छः साल है तो आपकी बहुत ही बल्ले बल्ले है। न्यू बॉर्न्स की है तो भी आपकी बल्ले बल्ले है। बस थोड़े से टीन एज वाले साइजेज़ यहाँ पर आपको आ, इस तरीके की शॉप से कम ही देखने को मिलेंगे। वो फिर आप एडल्ट्स में काउंट कर लो, उनका भी दिखाऊंगी मैं कलेक्शन, ऐसा नहीं है। पर जैसे जैसे बच्चा बड़ा हो रहा है यहाँ पे वूलन कलेक्शन उनके मतलब का थोड़ा कम मिलेगा। बिल्कुल आप दस साल के नीचे के बच्चों का बहुत अच्छा कलेक्शन यहाँ से ले सकते हो। तो देख सकते हो कितने प्यारे प्यारे पोचूज़ हैं। ये आप किसी शॉप पर लेने के लिए जाओगे तो पहली बात मिलेंगे नहीं और बहुत कॉस्टली मिलेंगे। ऊपर आप देखेंगे तो ये सारी आपकी लॉन्ग ड्रेसेस हैं। एक ही सेल प्राइस है इनका सबका। कुछ भी आपको पसंद आता है, ठीक लगता है तो अच्छे से चेक करके उसके बाद ही परचेज़ करना। अगर ना समझ आए तो पीस छोड़ दो, मार्केट बहुत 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 बड़ा है। सो इसके बाद मैं एक और आपको शॉप दिखा रही हूँ। बिल्कुल एक के बाद एक के बाद एक मुझे मिलती जा रही थी ये सारी दुकानें। यहाँ पे भी हंड्रेड रुपीज़ का सेल था बच्चों का। और अब मैं आपको अंदर लेके चलती हूँ। ये देखो, ये सारे जो स्वेटर्स लगे हुए हैं बच्चों के, ये सब हंड्रेड हंड्रेड रुपीज़ के हैं। चाहे अंदर पहनाओ ऊपर पहनाओ, बहुत ही प्यारे प्यारे कलेक्शन है। इनके पास अंदर आपको बॉयज़ की शर्ट्स, गर्ल्स की ड्रेसेस, टी शर्ट्स, हुडीज़ सब कुछ मिलेगा। जस्ट वेट। इनके पास ना नीचे यहाँ पे कुछ ऐसे कंफर्टर्स भी थे, बिल्कुल देखने से तो फ्रेश नहीं लग रहे हैं। और चांदनी चौक में आप जाओगे तो आपको साढ़े चार सौ साढ़े पाँच सौ में तो फ्रेश ही मिल जाएगा। इनके जो साइजेस भी थे ना, ये सिंगल बेड के या बच्चों के साइजेस के समझ लो, तो इसलिए भी मुझे थोड़ा सा वर्थ नहीं लगा। बाकी अगर आप फिर भी लेना चाहते हो तो बार्गेनिंग करके ले सकते हो। यहाँ पे ये सब आइटम भी भैया के पास में थे। इनका भी मैंने आपको बताया ना, अभी जो खदीजा हॉस्पिटल है बस उसी की लेन में सारी दुकानें आपको मिलती जाएंगी। और अंदर जब मैं गई तो यहाँ पे ये सारा बहुत ही प्यारा प्यारा कलेक्शन है, बहुत ही प्यारा। लाइक अभी देखो आप बच्चों को फंक्शंस में फैंसी ड्रेसेस पहनाओगे, उसके साथ में अगर आपको स्वेटर पहनाना है, श्रग पहनाना है, बॉयज़ का गर्ल्स का, सो वो यहाँ पर आपको सारा मिल जाएगा। ये पूरा का पूरा फ्रेश का कलेक्शन है और डिज़ाइंस भी इसमें बहुत ही अच्छे हैं। ऊपर देखेंगे आप तो ये सारे बॉयज़ की शर्ट है, इसमें भी आपको आठ नौ साल तक के बेबी बॉय का कलेक्शन मिल जाएगा। और इसमें बहुत ज़्यादा चॉइसेस नहीं होती, सिंगल सिंगल पीसेस हैं, पर सारा का सारा फ्रेश है। और इतने रेट में तो कहीं भी नहीं मिलेगा, एक से सौ तक नहीं। नीचे सारा लोअर्स लगा हुआ है, कुछ तो बेबी गर्ल्स बेबी बॉयज़ दोनों के मतलब का था। अब आप देखो यहाँ पे सिर्फ टू हंड्रेड रुपीज़ की सेल में ये सारा बॉयज़ का शर्ट्स का कलेक्शन है और ये भी सारा फ्रेश था। अगर नहीं होता ना तो मैं नहीं दिखाती, बट ये सारा फ्रेश कलेक्शन था। यहाँ पर जब भी आप आओगे कुछ ना कुछ आपको नया ही देखने को मिलेगा। जैसे जैसे सर्दी बढ़ेगी जैकेट्स वगैरह सब कुछ यहाँ पर आपको मिलेगी। देन साइड में लेडीज़ के लिए वन फिफ्टी रुपीज़ के ट्राउज़र्स की सेल थी। अब मैं बहुत थक गई थी तो मैंने सोचा लेडीज़ वेयर तो बहुत हो गया, अभी किड्स पर फोकस है तो वही दिखाते हैं। पीछे जो आप देख रहे हैं ये सब आपको ग्यारह बारह साल तक के बेबी गर्ल बेबी बॉय के मतलब का मिल जाएगा। सो ये सब कुछ अंडर फाइव हंड्रेड है, कुछ two fifty, three hundred, four fifty, ऐसे ऐसे अलग अलग प्राइजेस में सिंगल सिंगल पीस आपको मिल जाएंगे। और फिर से बता दूं मैं, ये मार्केट सेवन डेज़ ओपन है, संडे को भी बंद नहीं होती। बस आपको दिल्ली गेट के मेट्रो स्टेशन तीन से एग्जिट करना है। अगर किसी और नंबर से एग्जिट करोगे तो कहीं और पहुंच जाओगे। सो गेट नंबर तीन से आपको एग्जिट करना है और आपको बस ये बोलना है कि मुझे तिराहा, तिराहा, इट्स तिराहा, तिराहा बहरम खां पहुंचा दो। तो आप ई रिक्शा मत लो, ई रिक्शा तो बाहर चलते हैं रिंग रोड पे, जो बाहर का मेन रोड है। आपको सिर्फ नॉर्मल वाला रिक्शा लेना है, उसको बीस तीस रुपये दे के बैठ जाना है और वो आपको तिराहा बहरम खां पहुंचा देगा। नेक्स्ट यहाँ पे एक और क्रॉकरी की शॉप मिलेगी आपको। ये भैया सीलमपुर थर्सडे में भी लगाते हैं, अफ़ान के बिल्कुल सामने ही इनकी शॉप है। और अफ़ान के सामने ही एक और बहुत अच्छी सी शॉप मैं आपको दिखाती हूँ हमेशा, जिनके पास की हैंडलूम वाला सारा होम डेकोर होता है। मैंने भैया से कितने कुशन कवर्स लिए हैं, गिनती भी नहीं है। सो ये देख सकते हो आप, ऐसा आ, इस मटेरियल को क्या बोलते थे मेरे को याद नहीं आ रहा, ये हाथ से ही बना हुआ है पूरा का पूरा। सो ये सिंगल सिंगल पीसेज हैं, बट इतने कम प्राइस में नहीं मिल सकता कहीं पर भी। ये देखिए कितने प्यारे हैं, ये सब सिक्सटीन बाई सिक्सटीन का साइज़ है। सो ये आप ले सकते हो। इसके अलावा मैंने बहुत पहले भी आपको इनके पास बच्चों के बैठने की वो जो क्या बोलूँ मैं, दरी नहीं बोलूँगी, वो हल्का सा फोम वाला जो मैंने आपको दिखाया था राउंड शेप का, वो भैया के पास इस बार मिल रहा था। सो वो भी आप ले सकते हो। और ये सब जो है ये सर्दियों में बिछाने के लिए ही है, तो आप इसे चाहे सोफे पे बिछाएं या फर्श पे बिछाएं, ये सब में ना थोड़ी थोड़ी रुई है अंदर, कुशन है। सो ये वन फिफ्टी रुपीज़ के दो भैया दे रहे थे यहाँ पे और बहुत अच्छे हैं। लाइक फ़र्श पे कभी-कभी आपको बैठना पड़े कोई काम करने के लिए, तो आप इसे बिछा के आराम से बैठ सकते हो। इसकी मैं बात कर रही थी, ये राउंड शेप में है, इसका नाम क्या था, <laughs> क्या आप बोलेंगे इसे मुझे कमेंट करके आप बता देना। तो ये बच्चों के लिए है ख़ास तौर पे, इसमें कोई डार्क कलर भैया नहीं लाते कभी भी, यही कलर आपको मिलेंगे। यहाँ पर अफ़ान क्रिएशन वाली एक परमानेंट शॉप है, बिल्कुल उनके सामने भैया जी की शॉप आपको मिलेगी। बेसिकली इनके पास ये सब कुछ रहता है होम डेकोर का हैंडलूम में। इन अंदर जब आप इनकी शॉप में जाओगे तो आपको जो है कट पीसेस भी मिलेंगे, कुछ ब्रांडेड कुर्तियाँ, कभी फ्रॉक वाले सूट्स, कभी भी कुछ भी आता है, कभी भी कुछ भी आता है। अगर मैं भैया से पूछूँ भैया अगली बार क्या आएगा, तो वो कहते हैं जो भी लॉट में आता है हम उठा लाते हैं, हमें भी नहीं पता होता। सो आपको भी नहीं पता होगा यहाँ पे क्या सरप्राइज़ आपको मिलेगा। ये पूरी मार्केट ही ऐसी है, पूरी जादुई मार्केट है। आज गए कुछ मिलेगा, कल मिल कल जाओगे कुछ और ही मिलेगा। ये देखिए यहाँ पे इतने प्यारे प्यारे भैया के पास जरकन वाले लेसेस आए हुए थे। और यार लेस तो मैं आज आपको दिखाऊंगी, बस बस थोड़ी सी मोहलत दो वीडियो में आगे लेस तो मैं आज आपको दिखाऊंगी, बहुत ही शानदार सी। सो यहाँ पे आपको ऐसी भारी भरकम लेसेस मिल जाएंगी। ये सब कट पीसेस हैं और इनकी शॉप पर बहुत रश रहता है, लाइक बारह बजे साढ़े बारह जब भी भैया की शॉप खुलती है ना, सो जो बेस्ट कलेक्शन है वो भाई साहब लोग आने आ जाते हैं लेने के लिए और लूट के ले जाते हैं।
तो शिमर वाला फैब्रिक भी मिलेगा, सीक्वेंस वाला, कॉटन के पैचेस। और इस बार देखो भैया के पास, मैंने बोला ना कभी भी कुछ भी आ जाता है। भैया के पास में बच्चों के लिए ये मच्छरदानी वाला बेडिंग आया हुआ था सिर्फ वन एट्टी रुपीज़ का, और क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी थी। तो ये अब नहीं है, पक्का नहीं है, जब तक मैंने वीडियो बनाया है, आज अपलोड किया है, तो ये पक्का नहीं है। इसके अलावा इनके पास में ये सारे जितने आप देख रहे हो पार्टी वेयर फ्लैपर्स हैं। तो इसमें देखो पहली बार मैंने वुलन फ्लैपर देखा है, ये पूरा वेलवेट का था और इसका साइज़ की बात कर मैं करूँ तो कुछ लार्ज एक्सेल इस तरीके का साइज़ था। तो ये थे सारे के सारे भैया के पास टू फिफ्टी रुपीज़ में। इसके अलावा भैया के पास एक लहंगा था ब्रांड में, पूरा बनारसी लहंगा है, बहुत ही प्यारा सा। ये ना लगभग बारह तेरह साल की बेबी गर्ल का था और प्राइस आप देख सकते हो, इसका एमआरपी मैं देख नहीं पाई, बट पूरा फ्रेश पीस था दुपट्टे के साथ में। तो कभी भी कुछ भी <laughs> यहाँ पर आ जाता है। पीछे कुछ भैया के पास कुर्तियाँ और ऐसे सेट्स वगैरह थे। सो अफान, अफान के बिल्कुल सामने ये वाली दुकान और बगल में जूस की शॉप आपको मिल जाएगी। अफान के पास ही एक भैया ने बैग्स का कलेक्शन लगाया हुआ था सेल में। इनके बैग्स प्राइस के अकॉर्डिंग काफ़ी नॉमिनल हैं, अगर आपको कोई महंगे वहंगे नहीं चाहिए तो इनकी शॉप से आप ज़रूर परचेजिंग कर सकते हो। स्टार्टिंग फ्रॉम टू हंड्रेड यहाँ पर काफ़ी अच्छे कलेक्शन आपको मिलेंगे। इससे भारी भरकम वाले आपको देखने हैं तो वो भी मैं वीडियो में आगे दिखाऊंगी। और ऑलरेडी पाकीज़ा पर्स वाले भैया का कलेक्शन मैं आपको दिखा चुकी हूँ, जहाँ पर कि बिल्कुल हैंडवर्क वाले और ऐसे ऐसे पर्सेस, क्लचेस और पोटलीज मिलते हैं जो शायद डिज़ाइंस आपने अभी तक देखे भी ना हो। वो वन पीस सिंगल भी देते हैं। तो अगर आपने वो चेकआउट नहीं किया है मेरे पिछले दरियागंज वीडियोज़ में आप देख लेना, क्योंकि ये मार्केट बहुत बड़ा है, यहाँ के जितने पार्ट्स बनाओ उतने कम हैं। और मैंने आपको पहले भी कहा था, तीनों पार्ट मिला के भी जो मैंने आपको दिखाया है वो इस मार्केट का वन परसेंट भी नहीं है, क्योंकि उससे आगे तो मैं कभी जा ही नहीं पाती। मैं सिर्फ धासु कुर्ती वाले भैया, आमिर भैया और पाकीज़ा पर्स तक जाके रह जाती हूँ। उसके आगे तो बहुत कुछ है और भी बहुत कुछ है। सो, बस प्रे करो बहुत जल्दी वापस इस मार्केट में जाऊंगी और वो शॉप्स दिखाऊंगी जो आज तक मैंने दरियागंज में कभी कवर नहीं की, उनको मैं दिखाऊंगी। तो इसके बाद जो मैं आपको यहाँ पे शॉप दिखा रही हूँ, इनके पास में आपको हैंडवर्क वाली पार्टी वेयर काफ़ी अच्छी अच्छी कलेक्शन देखने को मिलेगी फुटवेयर की। इस तरीके की मार्केट में आपको हर आधा किलोमीटर पे एक दुकान मिल ही जानी है। इनके पास पार्टी वेयर कलेक्शन और फ्लैट्स दोनों ही बहुत सुंदर थे, तो अगर आप यहाँ पर फुटवेयर लेना चाहते हो वो भी ले सकते हो। कस्टमाइजेशन नहीं होता है लेकिन कलेक्शन अच्छा है। सो ये जो लेवेंडर वाला आप देख रहे हो कितना प्यारा लग रहा है, फ्लैट्स हैं ये पूरी ओनली थ्री फिफ्टी रुपीज़ की रेंज में।
ये
इसमें बाकी आपको कलर्स भी मिल जाएंगे तीन से चार।
नेक्स्ट
पीस भैया ने ये डियोर का दिखाया है भी बहुत सुंदर लग रहा था, फ्लैट्स में है ये भी। सो इनकी शॉप भी सेवन डेज़ ओपन रहेगी, कुछ भी आइटम आप यहाँ से लेना चाहते हो ले सकते हो। मार्केट में ना आसपास में खाने के बहुत ज़्यादा ऑप्शन नहीं है, तो एक गुप्ता स्वीट्स करके है, मैं आपको हमेशा ही बताती हूँ, वेजिटेरियन है और बेसिकली वहाँ का हाइजीन भी बहुत अच्छा है, तो वहाँ से भी आप कुछ ना कुछ खा पी सकते हो। ब्रेड पकौड़ा, छोले भटूरे, कुछ ऐसा मिल जाता है, सिटिंग वगैरह नहीं है।
बट अच्छा है। सो ये फ़ैशन फुटवेयर नाम से भैया की शॉप मैंने आपको दिखा दी, ठीक है। बाहर पर्स और अंदर वापस से मैं तिराहा बैरम खां हूँ, जहाँ पर मेरे रिक्शे वाले ने ड्रॉप किया था और अब मुझे बिल्कुल यहाँ से सीधे जाना है, जिस रोड पर आगे चलकर jamamasjid या दुर्गा स्वीट वगैरह आते हैं।
तो
तो शुरुआत में ही यहाँ पर देखिए बच्चों के और भी कपड़े मिल रहे हैं। ये सारे के सारे आपको स्वेड वाले मटेरियल में मिलेंगे। रेंज मैंने कोट कर दी है क्योंकि इसमें साइज़ अलग अलग है। एक साल के बच्चों का अलग प्राइस, पाँच साल का, दस साल का अलग प्राइस और ये सारे के सारे फ्रेश हैं। पटरी यहाँ पर बहुत अच्छी और बहुत ज़बरदस्त लगती है और इनमें आप थोड़ी बहुत बार्गेनिंग भी करवा सकते हो। बेबी गर्ल्स के लिए भी हैं, वुलन कलेक्शन यहाँ पर मिलेंगे। बस बने रहो, बहुत ही <laughs> सारा कुछ मुझे आपको दिखाना है। इसके बाद back to back, back to back left hand right hand side पर आपको फैब्रिक्स की शॉप मिलेंगी ज़बरदस्त वाली। ये आप मेरे हाथ में डिज़ाइनर सा पीस देख रहे हैं, ये जॉर्जेट में है। अब मिला है जाके ऐसा कुछ <laughs> जो कि विंटर्स में कभी देखने को नहीं मिला। साथ ही साथ यहाँ पे बहुत ही प्यारा सा जॉर्जेट पे ये पूरा सीक्वेंस का वर्क था। इसमें कलर्स भी हैं भैया के पास में, प्राइस मैंने कोट कर दिया है। इनके पास ना ये जितने भी यहाँ के फैब्रिक वाले हैं सबके पास एक्सपोर्ट क्वालिटी फैब्रिक रहता है, जैसा कि मैं आपको इंदरलोक में दिखाती हूँ। सो यहाँ पे भी कभी भी कुछ भी आ जाता है। ये है नाइन थाउजेंड माइक्रो वेलवेट में। आप इससे ब्लाउज़ बनवाओ, लहंगा बनवाओ, आ, कुछ कोटी बनवाओ, कुछ भी बनवाओ। प्राइस के अकॉर्डिंग मुझे बहुत सुंदर लगा। कलर्स भी इसमें काफ़ी अच्छे हैं। ये नाइन थाउजेंड तो है और इसमें जो क्वालिटी भी थी बड़ी अच्छी फ़र वाली थी। इसके बाद आज का शो स्टॉपर पीस देखिए, ये भी देखो फ़र वाला लग रहा है बिल्कुल ना, वेलवेट प्लेन नहीं है, फ़र वाला वेलवेट है। और ये पूरा कश्मीरी एम्ब्रॉयडरी में ढका हुआ है, इतना सुंदर, इतना सुंदर। इसके कलर्स भैया के पास में ख़त्म हो गए थे और मैं सोच रही थी कि क्या ही कलर्स रहे होंगे। यही आप रॉयल ब्लू में सोच लो, ब्लैक में, हर कलर पे ये बहुत सुंदर लगने वाला है काम। तो इसका मैंने आपको मैरून भी दिखा दिया। और आगे इनके पास में रियॉन, कॉटन वो सब कुछ है। अब समर्स थोड़ा सा साइड कर देते हैं विंटर्स के पर्पज़ से और फंक्शंस के पर्पज़ से मैं आपको यहाँ पर सब आइटम दिखा रही हूँ। ऐसा ये सब आपको मिल जाएगा। तो अब आपको ना लेफ़्ट देखना है ना राइट देखना है, बस आपको इसी सड़क पे सीधे सीधे चलते जाना है। अगली दुकान यहाँ पर मैं आपको दिखा रही हूँ। ये भैया कुछ टाइम पहले तक मेंस के ब्रांडेड अंडरवेयर सेल कर रहे थे जब समर्स था। अब देखो इनका भी सीज़न चेंज हो गया, तो ये बच्चों के ही वूलन कलेक्शन लेकर आए हुए हैं। और ऐसे कपड़े, ऐसा फैब्रिक जो बिल्कुल मॉल में मिलता है इस तरीके का। मैंने यहाँ से ब्लॉगिंग करने से पहले भी, बहुत साल पहले भी शॉपिंग की है, बहुत सारी शॉपिंग की है। Even every Sunday I use to come here. So यहाँ पे आपको मिला जुला स्टफ़ मिलेगा। अब हल्की सर्दियाँ हैं तो फुल स्लीव्स आप बच्चों के ले सकते हो, कॉटन का भी स्टफ़ मिल जाएगा। और अंदर आप आओगे तो ये सारे के सारे आपको वूलन सेट्स मिलेंगे। और रेंज मैंने इसकी आपको बता दी है, इस रेंज में सब कुछ है। ये सेट भी हैं जैसे दो सौ, डेढ़ सौ, मैंने बताया ना बच्चों का थोड़ा सा जो एज है उसके अकॉर्डिंग है, दो साल, तीन साल, चार साल, पाँच साल, छः साल, तो उसके अकॉर्डिंग है। पीछे भी आप देख सकते हो पूरा पैक्ड वाला, एकदम फर वाला, बहुत ही सुंदर सुंदर सेट्स भैया के पास आपको मिल जाएंगे। बेबी गर्ल्स की ऐसी जैकेट मिल जाएंगी। और ये पर्पल वाला तो मैंने सोचा मैं अपने बच्चों के लिए एडवांस में ही लेके ख़रीद के रख लूँ। <laughs> बहुत ही क्यूट है। सो इसका प्राइस मुझे भैया ने थ्री हंड्रेड रुपीज़ कोट किया था। बात पैसों की नहीं है, लेकिन कई बार ना ऐसे अच्छे अच्छे डिज़ाइन और कलर्स आपको आ, किसी रैंडम मार्केट में देखने को नहीं मिलते हैं। ये देख रहे हो आप, ये सारी टी शर्ट्स अंदर से अब वूल वाली हैं, तो ये भी आप ले सकते हो। ये सब मतलब ऐसा लोकल, क्या बोलूँ मैं, फिर आप बोलोगे बुराई कर रही है। बच्चों के कपड़ों में वो जो लोकल वाला स्टफ़ आता है ना, गांधीनगर के कपड़ों वाला, जिसमें से फ़र निकल जाता है कपड़े का, अंदर सिलाई भी ठीक नहीं होती, ये वो वाले नहीं है, ये सारे एक्सपोर्ट क्वालिटी के हैं। चीज़ आप हाथ में लोगे अपने आप आपको पता चल जाएगा। और यहाँ जो आप दूसरी तरफ देख रहे हो, यहाँ आंटी जी खुद एक शॉपिंग कर रही हैं। सो एट्टी रुपीज़ का पर पीस है ये। चाहे आप इसमें लोअर ले लो या अपर ले लो। पीछे और भी बहुत सारे तरीके के साइजेस और डिज़ाइंस अवेलेबल हैं, ठीक है। इनकी शॉप से अब मैं अगली शॉप पर आ गई हूँ। यहाँ पर पटरी पर ना बिछाने के लिए कुछ ऐसे या ओढ़ने के लिए कुछ भी करने के लिए इस तरीके के आपको वूलन, क्या बोलूँ मैं अब इसे कंबल भी नहीं बोल सकती, रग्स बोल लो, कुछ भी बोल लो, वो सब मिल रहे हैं। और ये बहुत अच्छे हैं, लाइक थ्रोज़ आप कहते हो ना सोफ़े वगैरह पे रखने के लिए, वो सब हैं, लेकिन वूलन है। आप कॉटन बिछाओगे, ग्लेस कॉटन बिछाओगे थोड़ा ठंडा लग सकता है, लेकिन वूल अगर आप बिछा के बैठ रहे हो बालकनी में, पार्क में, कहीं पे भी, तो बड़ा वार्मथ मिलती है। नेक्स्ट आपको बैक टू बैक यहाँ पे बहुत सारी लेसेस की शॉप मिलेगी। अंकल जी के पास में पाँच रुपये से लेस शुरू है। वेलवेट की भी लेसेस आपको यहाँ मिल रही हैं। देखिए ब्लैक है, रेड है, क्रोशिया वाली भी आपको मिल जाएंगी। ऐसी लेसेस जो डायबल हों वो भी मिल जाएंगी। और इनके बाद में एक और बहुत धांसू लेस वाले भैया दिखाऊंगी। अभी तक तो धांसू हैं क्योंकि <laughs> उनके पास उस तरीके का कलेक्शन था। सेम चीज़ लिख लो, यहाँ पर दोबारा कभी नहीं मिलती, कभी भी नहीं। तो इस सीधे रास्ते से बस में आई हूँ। ये अंकल जी मुझे मिले, इनके सामने फिर से पटरी पर यहाँ पर वूलन स्टॉल्स का कलेक्शन था। बिल्कुल जैसे नमाजी दुपट्टा होता है लंबा चौड़ा, उतने अच्छे ये थे सारे वूलन स्टॉल और बहुत ही प्योर, जैसे बिल्कुल हल्के और काफ़ी वार्मथ थी इसमें। साथ ही साथ इनके पास में आपको कट पीसेस, फैब्रिक ये सब मिल जाएंगे। ये देखो आप कितना प्यारा लग रहा है नेट के ऊपर फुल एम्ब्रॉयडरी वाला, थोड़ा सा कपड़ा भैया के पास में बचा हुआ था। तो इनके सबके अलग अलग प्राइजेस हैं। अब मैं आपको दिखाने जा रही हूँ धांसू लेसेस। ये देख रहे हो कितनी सुंदर है ऑर्गेन्जा पर, मेरा फेवरेट शेड। हालांकि मेरे पास इसे लगाने की कोई जगह नहीं है तो मैं ले नहीं पाई, बस मैं देखती रह गई यार, इतनी सुंदर सुंदर लेसेस भैया के पास में। इसका तो मैं प्राइस ही पूछना भूल गई, पता नहीं मैं कौन से ख्यालों में थी। अच्छा ठीक है, साठ रुपये मीटर थी ये वाली। पर देख रहे हो आप, मैंने इंदरलोक में भी नहीं देखी ऐसी वाली इतनी सुंदर। तो तो ये आप यहाँ से ले सकते हो, पर ये आपको दोबारा मिलेगी नहीं। इस मार्केट में ऐसा कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ आपको बहुत सुंदर सुंदर सामान मिलेगा।
पर सेम चीज़ कभी दोबारा नहीं मिलती। तो मार्केट रीज़नेबल तो है ही और साथ साथ बहुत इंटरेस्टिंग है, क्योंकि यहाँ पे कुछ भी घिसा पिटा आपको देखने को नहीं मिलता। ये देखो बस भैया इतनी शांति से इतनी सुंदर सी चीज़ लगा के बैठे हुए हैं। इनके बगल में आ जाइए फिर से, देखिए कितना प्यारा यहाँ फैब्रिक मिल रहा है। ये पूरा फैब्रिक आपका वेलवेट के ऊपर सीक्वेंस का है, इसीलिए इसका प्राइस थोड़ा सा ज़्यादा देखने को आपको मिलेगा। अगल बगल में ये सब शिमर हैं, चमक रहे हैं। अब जो जिस तरीके का मौसम है, शिमर आप पहनो तो अच्छा लगेगा। गर्मियों में तो आंखों को चुभता है, लेकिन इस मौसम में शिमर पहनना भी बहुत सुंदर लगेगा, चाहे आपका डे का फंक्शन है, नाइट का फंक्शन है। सो कलर वाइज ये भी आपको मिल जाएंगे। इस मार्केट में ना वैसे ज़्यादातर मैंने देखा है बड़े पन्ने के फैब्रिक ही मिलते हैं। तो इसके बाद मैं आपको दिखा देती हूँ एक और बहुत प्यारा सा चिकनकारी। अब आप खुद सोचो इसमें फ्रंट कौन सा है, बैक कौन सा है। ये इसका फ्रंट है, देख रहे हो भाई। और मुझे लगा वो वाइट वाला ऊपर रहेगा, खैर दोनों ही तरफ से ये बहुत सुंदर है। बड़े पने का फैब्रिक, प्राइस मैंने कोट कर दिया है, देख रहे हो ना। अब ऐसी चीज़ें ढूंढने से भी आपको कहीं और नहीं मिलेगी। कुछ यूनिक चाहिए तो इस मार्केट में ज़रूर आना। दूसरा जो मैं दिखा रही हूँ बीच कलर, ये भी इसी का दूसरा कलर था। चिकनकारी वही यूनिवर्सल रेट में यहाँ पर भी मिल रही है, डेढ़ सौ रुपये मीटर। और पीछे यहाँ पर देखिए गोल्डन सीक्वेंस है। बहुत कुछ इनसे तैयार हो सकता है। मेरे तो बहुत सारे सब्सक्राइबर्स हैं जिनके हाथ में जादू है, I know. और इसके बाद एक और प्यारा सा शो स्टॉपर पीस आपको दिखा रही हूँ। ये रॉयल ब्लू कलर में बहुत सुंदर सा जॉर्जेट चंदेरी वाला फैब्रिक है और इसमें ब्लैक भी था। दोनों में ना स्लाइटली डिफरेंस है। जो मुझे पसंद आया ब्लू वाला, उसी का पन्ना छोटा था और ब्लैक वाले का पन्ना ज़्यादा था, इसीलिए वो डेढ़ सौ है और ये सौ रुपये मीटर है। तो ये भी आप यहाँ से ले सकते हो। पीछे अंदर कॉटन वर्टन सब आपको मिल जाएगा मिक्स। सो भैया का मैंने शॉप नंबर पूछा तो उन्होंने बोला कि इनका यहाँ पे कोई ऐसा नंबर वंबर नहीं होता, बस आप लोकेशन दिखा दो ऐसे। सो यहाँ पे देख सकते हो आप, वेलवेट भी था भैया के पास, नाइन थाउजेंड माइक्रो वेलवेट, ये भी मिल जाएगा सब कुछ, ठीक है। देखो बिल्कुल उस सीधे वाले रास्ते से मैं आ रही हूँ और यहाँ पर भैया की शॉप मुझे मिल गई। इसके बाद फिर से यहाँ पर बच्चों के कपड़ों का एक सेल लगा हुआ था। इसमें टीनेज तक के बच्चों का कपड़े थे हर रेंज के, ऐसा सौ डेढ़ सौ वाली सेल थी। ओके ओके, बहुत ज़्यादा ख़ास नहीं थी। अंदर जैकेट्स वगैरह भी बच्चों के लिए आपको मिल जाएंगी। तो जो भी आप लेना अच्छे से चेक करके उसके बाद लेना और भैया से पूछ लेना थोड़ा लोकेशन या फ़ोटो वगैरह खींच के ले जाना कि कहाँ से आपने लिया है, क्योंकि यहाँ पे कोई बोर्ड, नाम, नंबर ऐसा कुछ होता नहीं है, सब सीज़न वाइज है। इसके बाद अभी एक और आपको बढ़िया सी दुकान दिखानी बाकी है, वहाँ पर भी कलेक्शन आपको अच्छा मिलेगा। आ, ये जो आप शॉप देख रहे हैं, ये भैया मैंने आपको सीलमपुर थर्सडे मार्केट में भी दिखाए हैं। सो इनके पास में ये वाले बैग्स आए हुए थे सेल में, इतने प्यारे bridal और पार्टी वेयर वाले बैग्स। इनके पास आप ही लोगों ने बताया कि ये प्राइजेस नेगोशिएट कर देते हैं। सो इनसे भी आप ख़रीदारी कर सकते हो। अगर ये कोई चीज़ साढ़े सात सौ की बता रहे हैं तो थोड़ी बहुत उसमें बार्गेनिंग हो जाती है। बाकी डिज़ाइंस वगैरह इनके भी काफ़ी अच्छे हैं। ये जो शॉप है ये आपको शुरुआत में ही मिल जाएगी। जो मैं आपको पाकीज़ा पर्स वाले भैया दिखाती हूँ वो डिफरेंट है, ठीक है। उनकी दुकान अलग है, वो आगे जाके वो धासु कुर्ती वाले भैया और आमिर भैया की जो दुकानें हैं वहाँ पर मिलेंगे। और ये वाले भैया आपको शुरू में मिल जाएंगे। आ, जो मैं आपको दुकान दिखाती हूँ ना, उबेश भैया, टोपी वाले भैया, उनकी दुकान के आसपास इनकी दुकान आपको मिल जाएगी। और दुकानें ऐसा नहीं है आपको सड़क पार करके उधर जाना है इधर जाना है, एक गली है, सड़क है, लेफ़्ट में भी देखो राइट में भी देखो, ऐसे पूरे मार्केट ये चलता रहता है। और आपकी दिवाली शॉपिंग या शादी शॉपिंग में किस चीज़ की कमी रह गई है जो आपको व्लॉग में देखनी है वो मुझे कमेंट करके आप ज़रूर बता देना। तो ये भैया जिस तरीके से चेन खोल रहे थे, भाई आप लोग मत खोलना अगर आप अपने पर्सेस की लॉन्ग लाइफ चाहते हैं। ये तो भैया का स्टाइल है इस तरीके से बैग्स को चेकिंग कराने का, बाकी आप अपने लेवल पे ज़रूर चेक कर लेना हर चीज़ को। भैया की ना ये दुकान बहुत छोटी सी है और कई बार यहाँ पे काफ़ी भीड़ रहती है, कोई बोर्ड वगैरह भी भैया लोगों ने नहीं लगा रखा, तो एक बार ध्यान से इनकी शॉप को देख लेना, अदरवाइज़ ये आपको मिलेगी भी नहीं। जहाँ पर भीड़ हो ना वहाँ पर तो एक बार झाँक ही लेना कि क्या मिल रहा है। इनकी दुकान से बिल्कुल बगल में एक समझदार व्यक्ति मुझे यहाँ मिला जिसने फाइनली बोर्ड नहीं लेकिन कम से कम शॉप के आगे बैनर ही लगवा लिया है। अभी मैं आपको दिखा भी दूंगी। तो इनके पास में भी देखिए बच्चों का बहुत ही क्यूट कलेक्शन है और ये सारा फ्रेश है। सो आपसे रिक्वेस्ट है, बाई चांस आप इंदरलोक नहीं जा पाते हो क्योंकि भीड़ भी है, रश भी है, आपको बच्चों को भी संभालना है, ससुराल भी देखना है, खाना भी बनाना है, अपने आप को भी देखना है, हेल्थ भी देखनी है। बाई चांस कभी ऐसा होता है तो कभी जब आपको टाइम मिले आप इस मार्केट में आके भी बच्चों के कपड़ों की ख़रीदारी कर सकते हो और आपको ऐसे ही नॉमिनल रेट्स मिलेंगे। डिज़ाइन चेंज होता रहेगा लेकिन ऐसे ही नॉमिनल रेट्स आपको मिलेंगे। अंदर यहाँ पर भैया जी ने सेट्स लगा रखे थे जितने भी आप देख रहे हैं वूलन, अंदर से ना सब में फ़र है, ऊपर से प्यारे प्यारे डिज़ाइन हैं सुंदर सुंदर और अंदर सब में आपको फ़र मिल जाएंगे। तो इनके सबके अलग अलग प्राइजेस हैं। यहाँ पे बहुत ही क्यूटू सी छोटू सी जैकेट मुझे मिली, आगे वाली 400 और पीछे वाली 450 इस तरीके के रेट्स में थी। बेबी गर्ल के लिए यहाँ पर आपको वूलन ड्रेसेस भी मिल जाएंगी। देखिए मिडीज़ हैं, फ्रॉक्स हैं, ये सब शनील में वूलन में। सो जो भी आइटम यहाँ पर भैया के पास में था, क्योंकि इसमें 10-11 साल तक के बच्चों का भी था, सो वो सब था अंडर थाउजेंड रुपीज़। ओके, तो कलेक्शन इनका मैंने आपको दिखा दिया है। एक बार शॉप का आउटर लुक दिखा देती हूँ। लिटिल अटायर नाम से भैया ने बैनर लगाया हुआ है, कॉन्टैक्ट नंबर वगैरह भी इस पर मेंशन है, आप चाहो तो कॉल करके आ सकते हो। सो आज का व्लॉग मैं यहीं ख़त्म कर रही हूँ और आशा करती हूँ कि ये व्लॉग आपके घर के छोटे मोटे नन्हे मुन्नों के बहुत काम आएगा। सो चलिए आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए take care and God bless.